हे गाइस, क्या हाल है भाइयों? तो फिर से एक और नई वीडियो में सभी का स्वागत है गाइस। तो आज की जो वीडियो है इसमें हम अनबॉक्सिंग करेंगे, अनबॉक्सिंग नहीं रिव्यू करेंगे इस ज़ोरो की एक एक्शन फिगर का रिव्यू। जैसे कि ये अलग हो जाती है गाइस, पूरी की पूरी ही, पूरी तो नहीं, इसकी सारी की सारी स्वॉर्ड्स अलग हो जाती हैं। और इसको एक एक करके मैं दिखाता हूँ कैसा है ये। तो गाइस सबसे पहले ये है हमारे पास ज़ोरो, जो कि इसकी गर्दन को ऊपर नीचे कर सकते हैं, निकाल भी सकते हैं। और ये शायद नहीं करना चाहिए था मेरे को, बट हाँ गाइस ये ज़ोरो मुझे पड़ा है कुछ पंद्रह सौ रुपये का, और मेरे को एक्शन फिगर्स काफ़ी अच्छी लगती हैं इसलिए मैंने इसको लिया है। और इसके अंदर हम इसकी तीनों स्वॉर्ड्स को लगा सकते हैं। ये कौन सी एनमा है, कौन सी कौन सी भाई इतना तो नहीं याद रहा मेरे को। हालांकि मैं वन पीस फैन हूँ फिर भी मुझे नहीं पता भाई इसकी स्वॉर्ड्स का नाम। एक का पता है एनमा है, और ये उसकी दोस्त की है। एनमा कौन सी है इनमें से? शायद इसकी ये ओरिजिनल्स वाली नहीं है, नहीं वही होंगी भाई, ये शायद एनमा है, ये वाला शायद, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो बताओ यार इनमें से कौन सी स्वॉर्ड का क्या नाम है, क्योंकि ये अलग अलग है। ये उसकी दोस्त की है जो मर गई थी, तो इसको रखा देते हैं हम यहाँ पे। इसको वो कभी यूज़ भी नहीं करता है वैसे, मतलब करता है मेन फाइट्स में ही करता है लगभग। और ये इसको हम कर देते हैं यहाँ पे फिट, ये हो गई भाई फिट यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद इसको लगा देते हैं कुछ ऐसे, और ये बन गया है एक कंप्लीट ज़ोरो एडिशन। नाइस भाई, ज़ोरो अलग ही बंदा है, ज़ोरो को फैन बेस अलग है गाइस। एक टाइप से अगर लूफी से इसकी फाइट कराएं तो ये शायद लूफी को भी मस्त टक्कर देते भाई, इतना स्ट्रोंग है ये। और मुझे ये पंद्रह सौ रुपये का पड़ा है, हालांकि ओरिजिनल नहीं है ये, बट काफ़ी अच्छा है। स्ट्रॉन्ग वर्ल्ड इस पे इसका ये मिला है स्टैंड मेरे को, जो कि यहाँ पे अटक जाता है गाइस, यहाँ यहाँ दोनों पे नहीं अटकेगा, एक पे ही अटकेगा, क्योंकि ये शायद इसका नहीं है, मुझे वैसे ही दिया गया है ताकि इसको हम स्टैंड कर, कर, कर सकें। और ये कुछ ऐसा दिखता है भाई, देखो कितना बढ़िया लगता है यार ये। ये मेरे पास अभी सेकंड सबसे बड़ा होगा, इसके पहले इससे बड़ा है मेरे पास ये हमारे पास गोजिटो, सॉरी वेजिटो, गोजिटो नहीं वेजिटो है कैसे, ये इससे बहुत बड़ा है। इसके अलावा भी मेरे पास काफ़ी सारे हैं, जैसे कि मेरे पास लूफी है, इन भाई साहब के कैप्टन, जो कि मंकी डी लूफी, ये थोड़ा छोटा है इससे मंकी डी लूफी। उसके बाद मेरे पास मंकी डी लूफी का भाई है साबो, मेरे पास एस नहीं है लेकिन साबो है, तो साबो इससे छोटा है, तो यानी कि ये सबसे बड़ा भाई, इससे बड़ा कोई नहीं है। ओ भाई लूफी गिर गया गाइस, वहाँ भी जाएंगे। लूफी के तोते उड़ गए, लेकिन ये सबसे बड़ा है मेरे पास, गोकू। गोकू का और वेजिटा का मिक्स, और ये है फ्रैंकी। तो One Piece के मेरे पास बहुत सारे एक्शन फिगर्स हैं <laughs> बहुत सारी हैं भाई, इसका एक ही है। और कमाल की बात है, मेरे को ये भी कुछ सत्रह सौ या सोलह सौ रुपये का ही पड़ा था ये वाला, और ये भी महंगा है मतलब उसके हिसाब से, या पता नहीं ये कितने का पड़ा था, याद नहीं है मेरे को अभी। काफ़ी अच्छी डिटेलिंग्स है इनके ऊपर, इसलिए लिया है मैंने। काफ़ी काफ़ी बढ़िया है यार, ये देखो बहुत ही मस्त है। अब देखो भाई बिल्कुल मस्त है ये। और इनको ना ऑफलाइन मार्केट से लोगे तो सस्ते मिलेंगे ये, ऑनलाइन लोगे तो महंगे मिलेंगे। इसलिए मैं कहीं पे भी मिल सकते हैं, जैसे मॉल हो गया, जैसे पैसिफिक मॉल है वहाँ पे मिल जाते हैं। मॉल्स में तो हर जगह ही मिल जाते हैं भाई, लेकिन एक चीज़ है वहाँ पे थोड़ा प्राइस ज़्यादा ले लेते हैं। ये जो मैंने लिया है काफ़ी सस्ते प्राइस में लिया है, और ये मिला मेरे को जनकपुरी की एक मार्केट है ना, जनकपुरी वेस्ट की, दिल्ली में, वहाँ पे मिला है मेरे को। ये जो कोई कॉम्प्लेक्स सा बना हुआ वहाँ पे है ये, तो वहाँ से मैंने लिया है जोरो। और ये मैंने लिया था पैसिफिक से, ये भी शायद पैसिफिक से लिया था। ये पैसिफिक सुभाष नगर वाला जो टैगोर गार्डन के पास में है, वहाँ से लिया है मैंने। ये वहाँ पे सस्ते मिल जाते हैं ये वाले, इसी के रेट के बराबर, तो वो वाले सस्ते बेचते हैं। लेकिन थोड़े से वहीं पे एक और अलग शॉप है, वो थोड़ा महंगा बेचती है, इसलिए देखना पड़ेगा कि इसके क्या प्राइस है। तो भाई मैं यही बता रहा था। तो ये थी आज की वीडियो, ये था हमारा जोरो। जोरो का थोड़ा सा छोटा सा रिव्यू, अनबॉक्सिंग कुछ कह लो। नाइस जोरो, ठीक है, बाय बाय।